Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class of pawan में। तो Healthcare subject पर ये assignment का वीडियो लेके आए हैं हम, जहाँ पे देखिए इसके क्वेश्चंस और इसके आंसर्स हम लाइन से बताते जा रहे हैं। इसको ध्यान से नोट कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा और भी किसी भी assignment पे वीडियो चाहिए हो तो। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है प्रतिरक्षा क्या है, प्रतिरक्षा के प्रकारों को समझाइए। तो इसका इंग्लिश मीनिंग होता है इम्यूनिटी, ठीक है, इम्यूनिटी होता है ये। तो यहाँ पे देखिए हिंदी में इसको रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता कहा जाता है। यह शरीर को जीवाणु और वायरस संक्रमण से बचाने में मदद करती है। इसके प्रकार दो प्रकार के हैं, जन्मजात प्रतिरक्षा, इसको नोट कीजिएगा यहाँ तक। फिर इसके बाद देखिए प्रतिरक्षा के प्रकार, जहाँ पे पहला प्रकार है जन्मजात प्रतिरक्षा, और यहाँ पे देखिए ये सब दिया हुआ है, इसमें क्या क्या चीज़ जो है शामिल है वो सब नोट कीजिएगा पूरा। फिर इसके बाद है अनुकूलित प्रतिरक्षा, ठीक है। इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है टीकाकरण क्या है, टीकाकरण के दुष्प्रभाव। तो टीकाकरण बच्चों और वयस्कों को नुकसान पहुंचाने वाले संक्रमणों से सुरक्षा प्रदान करता है, इसके पहले कि वे समुदाय में उनके संपर्क में आए। टीकाकरण में शरीर की प्राकृतिक रचना रक्षात्मक प्रणाली प्रतिरक्षी प्रतिक्रिया का इस्तेमाल किया जाता है और विशिष्ट संक्रमणों से प्रतिरोधकता विकसित की जाती है। इसके दुष्प्रभाव हैं इंजेक्शन लगाने के स्थान पर लालिमा और छीलन होने तथा हल्का बुखार आ जाता है। तो उतने ज़्यादा इसके दुष्प्रभाव नहीं हैं, इनके लाभ बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है दुष्प्रभाव, इस वजह से ये बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये नोट कीजिएगा, कुछ कुछ लक्षण हैं जिनको आपको डॉक्टर से सलाह लेकर उचित दवाई, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि बुखार और छीलन के दर्द में राहत के लिए पैरासीटामोल दी जा सकती है। अन्य दुष्प्रभाव बहुत कम होते हैं, किंतु इनके दिखाई देने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह या परामर्श ले लेना चाहिए। फिर इसके जो महत्व हैं, टीकाकरण का क्या महत्व है, तो यहाँ पे देखिए बच्चों के जीवन को सुरक्षित रखने के लिए ये सुरक्षित और प्रभावी है, रोगों के प्रसार को रोकता है, समय और पैसों की बचत करता है, भविष्य सुरक्षित करता है, मृत्यु दर को कम किया जा सकता है, बच्चों को अत्यधिक स्वस्थ और चुस्त बनाता है, लंबे जीवन काल को बढ़ावा देता है, ठीक है। फिर इसके बाद है अगला क्वेश्चन, वैश्विक टीकाकरण क्या है, वैश्विक टीकाकरण के मुख्य घटक को लिखिए। यू आई पी वैश्विक टीकाकरण का लोकप्रिय नाम। इसको यहाँ पे देखिए उन्नीस सौ पचासी में ये गतिशील हुआ है, नवासी नब्बे तक ये भारत के सभी जिलों में लागू कर दिया गया है। इसके मुख्य घटक है देखिए मानव संसाधन, सूक्ष्म योजना, क्षमता निर्माण, ऐसे करके टोटल दस यहाँ पे इसके मुख्य घटक दिए हुए हैं। इसे नोट कीजिएगा और बताइएगा कि ये आपका assignment के ये क्वेश्चन मेल खाते हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आता है कि ये क्वेश्चन नहीं है। तो आप मुझे Instagram at the rate class of pawan में वो मैं क्वेश्चन सेंड कर दीजिएगा, मैं वहाँ पे वहाँ से क्वेश्चन लेके आपको आंसर प्रोवाइड करा दूंगा।
तो ये टोटल नोट कीजिएगा सभी। फिर इसके बाद है हमारा अगला क्वेश्चन, पल्स पोलियो टीकाकरण क्या है और टीकाकरण के कार्यक्रम के मुख्य घटक को लिखिए। तो पल्स पोलियो भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में पाँच वर्ष से कम आयु के सभी बच्चों में पोलियो वायरस के खिलाफ टीकाकरण द्वारा भारत से पोलियो उन्मूलन के लिए चलाया गया एक टीकाकरण अभियान है। ठीक है, इनके घटक जो है, पहला है नियमित टीकाकरण, फिर उसके बाद देखिए पुष्प टीकाकरण गतिविधियाँ। यहाँ पे नियमित टीकाकरण में जीरो से एक वर्ष के आयु समूह के में मौखिक पोलियो टीके के तीन खुराक के साथ व्याप्ति का उच्च स्तर बनाए रखना। फिर जीरो से पाँच वर्ष आयु के समूह के मौखिक में मौखिक पोलियो के टीके की तीन खुराकें एक साथ देते हुए अन्य पोल, पोलियो वायरल वायरस के फैलाव में बाधा डालने के लिए चार छः सप्ताह का अंतर और बच्चों में प्रतिरक्षा को बढ़ाना, ये इसकी गतिविधियाँ हैं। एस आई ए बोलते हैं। फिर एस आई ए में जो शामिल हैं यहाँ पे राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस एन आई डी जब पूरे देश को कवर किया जाता है और उप राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कुछ राज्यों के भागों को बस कवर किया जाता है। तो कंप्लीट यहाँ पे मैंने सभी प्रश्नों के उत्तर बता दिए हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिएगा और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। किसी भी अन्य सब्जेक्ट पर भी assignment चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। अभी सब्सक्राइब करके रखिएगा, लगातार इसके वीडियोस अभी अपलोड होंगे। तो मैं मिलता हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।